Welcome back dear students. Today our topic is types of farming. पिछले वीडियो में हमने AGRICULTURE के बारे में पढ़ा था। आज हम टाइप्स ऑफ AGRICULTURE यानी जो AGRICULTURE की अक़साम है उसके बारे में पढ़ेंगे। जो AGRICULTURE है या फार्मिंग हम कहेंगे, इसको वर्ल्ड ओवर जो है प्रैक्टिस किया जाता है डिफरेंट जियोग्राफिकल कंडीशंस में, डिफरेंट लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी से या लेबर से। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि टाइप्स ऑफ फार्मिंग क्या-क्या है। फार्मिंग जो है जनरली इसको दो मेन ग्रुप्स में क्लासिफाई किया जाता है, सबसिस्टेंस फार्मिंग और कमर्शियल फार्मिंग। सबसिस्टेंस फार्मिंग में क्या होता है, ये अगर हम इसको और गौर से देखेंगे, सबसे पुराना जो टाइप ऑफ फार्मिंग है वो सबसिस्टेंस फार्मिंग है। पुराने ज़माने में क्या होता था, हमारे पास ज़मीन बहुत ज़्यादा होती थी और हमारी रिक्वायरमेंट्स कम होती थी। उस वक्त हम उतने ही ज़मीन पे AGRICULTURE करते थे जिससे हमारा पेट भरता था, या ज़मींदार जो होता था या और उसकी फैमिली जो होती थी जिससे वो उसको फीड कर पाता था, वो उतनी ही ज़मीन पर अपना जो उसका घर का लेबर होता था और जो ट्रेडिशनल वेज ऑफ फार्मिंग है उससे जो भी वो प्रोड्यूस कर पाता था उसको हम सबसिस्टेंस फार्मिंग कहते थे। इसमें जो हमारे पास लो लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी होती थी, ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी होती थी, हाउस होल्ड लेबर होता था और इसका आउटपुट जो होता था वो बहुत ही कम होता था। तो इसको हम सबसिस्टेंस फार्मिंग कहते हैं। तो सबसिस्टेंस फार्मिंग हम सिंपली इसको कहेंगे जहाँ पे ज़मींदार उतना ही उगाए ट्रेडिशनली तरीके से, अपने घर में जो उसके पास लेबर होगा, ज़्यादा पैसा उसमें वो इन्वेस्ट नहीं करेगा और उतना ही आउटपुट निकालेगा जितना कि उसकी फैमिली को ज़रूरत है। ये सबसिस्टेंस फार्मिंग जो है इसके भी आगे दो सब टाइप्स है। एक होता है इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग और दूसरा primitive subsistence farming. Intensive subsistence farming में क्या होता है, यहाँ पे एक ज़मींदार जो होता है उसके पास स्मॉल प्लाट होता है, छोटा सा लैंड प्लाट होता है, सिंपल टूल्स होते हैं, लेबर लेकिन ज़्यादा इसमें होता है। तो इसमें वो क्या करता है, वो इस कम ज़मीन में अपना जो उसकी रिक्वायरमेंट है, ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, वो उसमें ज़्यादा ज़्यादा लेबर लगाता है, थोड़े से फर्टिलाइज़र्स का भी इस्तेमाल करता है और जो लैंड की अपनी फर्टिलिटी होती है तो उससे वो ज़्यादा ग्रो करने की कोशिश करता है। तो इसको हम इंटेंसिव क्रॉपिंग कहते हैं, इंटेंसिव सबसिस्टेंस क्रॉपिंग।
दूसरा जो हमारे पास है प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग, या जिसको हम शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी कहते हैं, नोमैडिक हर्डिंग भी कहते हैं। तो जैसे मैंने पहले आपको बताया था कि कम ज़मीन में कम पैदावार, वो जो लोग हमारे पास घर में लेबर हो और जो ट्रेडिशनल हमारे पास टेक्निक्स हो, लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी हमारे पास लो हो, तो उसको हम प्रिमिटिव सबसिस्टेंस AGRICULTURE कहते हैं। इसमें मैंने आपको बताया इसके भी दो किस्में हैं, एक तो है शिफ्टिंग AGRICULTURE। ये शिफ्टिंग AGRICULTURE क्या है, इसको स्लैश एंड बर्न AGRICULTURE भी कहा जाता है, इसको जमिंग भी कहा जाता है, बहुत सारे नाम हैं इसके। तो इस शिफ्टिंग AGRICULTURE में क्या करता है, एक ज़मींदार जो है वो लैंड का एक पार्ट क्लियर करता है, उसमें जो भी पेड़ होते हैं वो काट डालता है, उसके बाद जो झाड़ियाँ बचती हैं उनमें आग लगा देता है और उसमें जो ऐश निकलता है वो एज मैन्योर इस्तेमाल करता है और ज़मीन की जो नेचुरल फर्टिलिटी है उसी पे वो काश्तकारी करना स्टार्ट करता है। इसमें किसी भी खाद का या किसी भी केमिकल फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल नहीं होता है और ना ही इसमें किसी नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है, ट्रेडिशनल तरीके से। तो फिर क्या होता है, दो साल, तीन साल या चार साल बाद इस ज़मीन की फर्टिलिटी जो है वो ख़त्म हो जाती है। ये फार्मर क्या करता है, ये इस ज़मीन के टुकड़े को छोड़कर एक नया प्लाट क्लियर करता है, फिर उसी पे AGRICULTURE करता है, ठीक इसी तरीके से। तो ऐसे ही करके ये आगे आगे बढ़ता है और ज़मीन पे स्लैश एंड बर्न AGRICULTURE करता है। तो इसीलिए इसको हम शिफ्टिंग AGRICULTURE कहते हैं, क्योंकि ये एक जगह से दूसरी जगह पे जो फार्मर होता है वो शिफ्ट कर देता है अप-, अपनी एग्रीकल्चरल लैंड को। और स्लैश एंड बर्न क्योंकि इसमें पेड़ों को ड-, जलाया जाता है, इसलिए इसको स्लैश एंड बर्न AGRICULTURE भी कहा जाता है। इसके बाद नोमैडिक हर्डिंग मैंने आपको बताया है। नोमैडिक हर्डिंग जो है ये ज़्यादातर सेमी एरिड या एरिड एरियाज़ में, जैसे डेजर्ट्स में सहारा डेजर्ट है या राजस्थान हमारे पास है, या जम्मू कश्मीर में भी नोमैडिक हर्डिंग जो है वो का, अ, की जाती है। नोमैडिक हर्डिंग में क्या होता है, जैसे जम्मू कश्मीर में हम देखेंगे जो हमारे पास बकरवाल होते हैं, ये छः महीने एक जगह पे रहते हैं और छः महीने दूसरी जगह पे रहते हैं, अप डाउन करते रहते हैं। तो ऑल अलांग दियर रूट्स जो भी ये घास फूस या इनके पास जो भी पानी होता है ये डिफाइंड रूट्स पे चलते हैं। उसके बाद इनके पास जो शीप्स होते हैं, कैमल होते हैं या याक्स गोट्स होते हैं, ये उनको रियर करते हैं। ये, आ, एनिमल जो है इनको दूध भी देते हैं, गोश्त भी देते हैं, वूल भी देते हैं। तो इन प्रोडक्ट्स को ये खरी-, अ, बेचते हैं, तो इनको हम हर्डर्स भी कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखते हैं इनके पास जो भी मवेशी होते हैं ये उन्हीं से काम चला लेते हैं, लेकिन ये मवेशियों को एक जगह पे नहीं पालते हैं, अप डाउन करते रहते हैं, तो इसको हम नोमैडिक हर्डिंग भी कहते हैं। उसके बाद जो दूसरा टाइप ऑफ AGRICULTURE है जिसको हम कमर्शियल AGRICULTURE कहते हैं। कमर्शियल AGRICULTURE उस AGRICULTURE को कहते हैं जहाँ पे हम जो हमारा पैदावार है उसको मार्केट के लिए तैयार करते हैं, वो खुद खाने के लिए नहीं होता है। जैसे हमारे पास एप्पल ऑर्चर्ड्स है, जो हमारे एप्पल्स है हम घर में खाने के लिए वो नहीं उगाते हैं, बल्कि मार्केट में पैसा हासिल करने के लिए, जिसको हम कैश क्रॉप भी कहते हैं। तो इसी तरीके से वीट मेज़ जो है ये भी कमर्शियल ग्रेन फार्मिंग में आता है। और हमारे पास जो एप्पल ऑर्चर्ड्स है या हमारे पास ऑरेंजेस होते हैं, बनाना होते हैं, ये सारे जो है ये कमर्शियल फार्मिंग में आते हैं। तो कमर्शियल ग्रेन फार्मिंग वो होती है जहाँ पे हम ग्रेन्स की पैदावार या काश्तकारी करते हैं ताकि हमें उससे पैसा मिले। जैसे पंजाब, हरियाणा, वेस्ट बंगाल में राइस और वीट की कल्टीवेशन की जाती है, लेकिन वहाँ के लोग वो खुद नहीं खाते हैं, वो उसको बेचने के लिए उगाते हैं। इसके अलावा मिक्सड फार्मिंग एक और किस्म है जो कमर्शियल फार्मिंग में होती है। इसमें क्या होता है, क्रॉप्स भी उगाए जाते हैं और उससे जो हम हमें फोडर मिलती है, घास मिलती है, उससे लाइव स्टॉक जो है उनको भी रियर किया जाता है, उनको भी पाला जाता है। तो इसको हम मिक्सड फार्मिंग कहते हैं। और कमर्शियल फार्मिंग का एक और टाइप है, वो है प्लांटेशन AGRICULTURE। प्लांटेशन AGRICULTURE में हम देखेंगे जैसे टी है, कॉफ़ी है, शुगर केन है, कैशो है, रबर है, बनाना है या कॉटन है। इसको हम, हम इनके पेड़ लगाते हैं और फिर इसमें लेबर और कैपिटल इस्तेमाल करके यहाँ पे फर्टिलाइज़र्स का इस्तेमाल, मशीनरी का इस्तेमाल करते हैं और फिर वहाँ से हम जो है पैदावार हासिल करते हैं। फिर इस पैदावार को हम ट्रांसपोर्ट कर, जो ट्रांसपोर्ट नेटवर्क हमारा होता है इससे एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाते हैं। जो प्लांटेशन AGRICULTURE है इसमें ट्रांसपोर्टेशन का बहुत बड़ा हाथ होता है, क्योंकि ये भारी भरकम होता है, इसको फैक्ट्रीज़ तक पहुंचाने के लिए ट्रांसपोर्ट का बहुत ज़्यादा महत्व है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में हम देखेंगे मेजर क्रॉप्स जो इंडिया में है वो कौन-कौन से हैं। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Take care and good bye.